हे विनर्स, आज आपके साथ शेयर करूंगा सक्सेस का वो सबसे बड़ा फॉर्मूला जो over the past few years मैंने आइडेंटिफाई किया, जिसने ऑब्वियसली मेरी लाइफ में भी बहुत बड़ा रोल प्ले किया और जितने सक्सेसफुल लोगों को मैं देखता हूं इन सब की लाइफ में आपको ये फॉर्मूला मिलेगा। ये है P plus E plus G plus I is equal to success. अब P से मेरा मतलब क्या है? P से मेरा मतलब है पोटेंशियलिटी, पोटेंशियल, आपकी कैपेबिलिटी, आपकी कैपेसिटी। किसी भी इंसान को सक्सेस के किसी भी डायमेंशन तक पहुंचने के लिए उसके अंदर एक पोटेंशियल चाहिए होता है। वो पोटेंशियल आपको कई बार क्रिएट करना पड़ता है और कई बार वो ऑटोमेटिकली आपके अंदर होता है। वो कैपेसिटीज कई बार आपके पास होती हैं। जैसे बोला जाता है कि हनुमान जी समुद्र पार कर सकते थे, उनके पास वो कैपेसिटी थी, वो कैपेबिलिटी थी, लेकिन वो उनको रियलाइज नहीं थी, वो उनको याद नहीं थी। तो कई बार अगर हम इन छोटी-छोटी बुक्स के माध्यम से, छोटे-छोटे वीडियोस, कई लोग हमें बता देते हैं कि तुम्हारे अंदर ये कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है, और अगर हम उस पर फोकस करें, अपनी पोटेंशियल को बढ़ाने पर, अपनी कैपेसिटी को बढ़ाने पर, दुनिया की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है सेल्फ पर की गई इन्वेस्टमेंट। तो अगर आप अपने सेल्फ में अपने पोटेंशियल को, अपनी कैपेबिलिटीज को बढ़ाएं, इससे बड़ी पावर कुछ नहीं है, क्योंकि बाहर की सभी चीजें रखी रह जाती हैं, लेकिन आपके अंदर की पावर, आपके अंदर का पोटेंशियल दुनिया में आपको किसी भी मुकाम तक लेकर के जा सकता है। तो सबसे पहली चीज है आपका पोटेंशियल, आपकी कैपेबिलिटीज। दूसरी चीज है ई। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। जैसे एक बीज है, सीड, उसके अंदर पूरी कैपेसिटी है, पूरी कैपेबिलिटी है, उसके अंदर छोटे से बीज के अंदर एक ऐसा तूफान छुपा हुआ है कि वो उसको एक पेड़ बहुत बड़ा बना सकता है। लेकिन अगर उस बीज को जमीन के अंदर गाड़ा ही ना जाए, उसको धूप ना मिले, उसको उसके बाद पानी ना मिले, उसको उसके बाद खाद ना मिले, तो क्या वो लाइफ में ग्रो करेगा? क्या वो बीज एक पत्थर के ऊपर अगर आप उसे रख दें, ऊपर रखा रखा, क्या वो लाइफ में ग्रो करेगा? या आप उसे संभाल के प्रिजर्व करके रख दें फ्रिज में डाल के, तो क्या वो ग्रो करेगा? नहीं करेगा। यही बहुत से लोगों के साथ होता है कि उनके पास पोटेंशियल है, उनके पास सब कुछ है, लेकिन ई यानी एनवायरनमेंट नहीं मिलता। अगर सही एनवायरनमेंट नहीं मिलेगा तो भी हम लाइफ में ग्रो नहीं कर पाएंगे। और आप नोट करेंगे अपने आसपास बहुत सारे ऐसे लोगों को जिनके पास टैलेंट की और किसी भी चीज की कोई कमी नहीं है, लेकिन वो गलत एनवायरनमेंट में है। और कई बार हमें खुद एनवायरनमेंट चूज करना पड़ता है। मैं एग्जांपल देता हूं, एक, एक जैसे स्ट्रॉबेरी होती है, अगर वो स्ट्रॉबेरी किसी ठंडी जगह पर, कश्मीर में या कहीं पर लगती है, लेकिन अगर उसे यहां पर मैं दिल्ली में या कहीं पर भी ला करके उसे लगाने की कोशिश करूंगा, उसके पास पोटेंशियल है, उसको वो मिट्टी भी मैं दे दूं तो क्या वो लगेगी? क्या वो उसका पौधा बनेगा? नहीं। क्यों? क्योंकि ये सही एनवायरनमेंट नहीं है उसके लिए। लेकिन एनवायरनमेंट क्रिएट किया जा सकता है। मैं एक ऐसे इंसान को जानता हूं जिसने एक बहुत गर्म जगह पर उस स्ट्रॉबेरी की पौध को लाकर यहां पर लगाया और आज वो बहुत बड़ा you know strawberry का कारोबार कर रहा है। तो उसने क्या किया? उसने उस पोटेंशियल को पहचान करके उसको वैसा ही एनवायरनमेंट दिया जिस एनवायरनमेंट में वो ग्रो कर सकता था।
अब ये काम आपको खुद के लिए करना है, अपने पोटेंशियल को पहचान करके अपने आप को एक एनवायरनमेंट देना है। बहुत से लोग हैं जो आईटी में बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन बैठे हैं वो अपने गांव में, वो नहीं निकलना चाहते दिल्ली, वो नहीं निकलना चाहते गुड़गांव, वो नहीं जाना चाहते बैंगलोर, हैदराबाद। वो कहते हैं नहीं भाई हम तो यहीं, वो अपने कंफर्ट जोन में बिल्कुल ठीक ठाक बैठे हैं। वो राइट अप्रोप्रिएट एनवायरनमेंट ढूंढना पड़ता है। पोटेंशियल खाली काम नहीं करता, जो उस बीज के पास है वो खाली काम नहीं करेगा, उसको सही एनवायरनमेंट मिलेगा तो वो ग्रो करेगा। उसके बाद एक और चीज आती है, वो है जी। जी यानी ग्रोथ। ग्रोथ के लिए क्या-क्या चीजें जरूरी हैं। कोई आपने ट्री लगा दिया किसी जगह पर, लेकिन उसको ग्रो करने के लिए धूप चाहिए, पानी चाहिए। आपने देखा होगा बहुत सारे पौधे ऐसे हैं जो छाया के होते हैं, धूप मिले नहीं सहन कर पाते। बहुत से पौधे ऐसे धूप के होते हैं, पानी चाहिए ही नहीं है उनको, आप ज्यादा पानी दे दो वो भी मर जाते हैं। तो कहने का मतलब क्या है कि आपको ग्रोथ का फॉर्मूला ढूंढना पड़ेगा कि क्या राइट अप्रोप्रिएट क्या चीज है जो आपको ग्रो करवा सकती है। क्या वो इंटरनल कुछ ऐसा है जो आपको अपने इंटरनल बिलीफ्स को चेंज करना है, अपने इनर सेल्फ पे काम करना है, या अपने आउटर सेल्फ पे काम करना है, अपनी पर्सनैलिटी पे काम करना है, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स पे काम करना है। आप अपने साथ जब टाइम स्पेंड करेंगे आपको पता सब है, सब पता लग जाएगा, एकदम से दिमाग में आ जाएगा कि यार ये चीज नहीं मिले। नोट डाउन करो, एक नोट पैड लो, एक पेंसिल लो, नोट डाउन करो कि क्या वो चीज है जो मुझे ग्रो करने से रोक रही है, क्या वो चीज है। और इसके बाद जो लास्ट मैजिकल चीज आती है जो असल में काम करती है वो है आई। आई। बहुत से लोगों को लगता है यार मुझे तो ये, ये फैसिलिटीज नहीं मिल रही, मैं बड़े शहर में नहीं गया, मेरे पास ये गैजेट्स नहीं है, मेरे पास ये इक्विपमेंट्स नहीं है, मेरे को इंग्लिश नहीं आती, ये चीज़ें मुझे ग्रो करने से रोक रही हैं। लेकिन अगर किसी के पास आय हो तो पहले की तीन चीज़ें न भी हो तो चलेगा। जी हाँ, क्योंकि जिसके पास आय है वो ये सभी तीन चीजों को जुटा लेगा, अरेंज कर लेगा। आय है इंटेंशन। इंटेंशन यानी आपकी नीयत। जिस इंसान के पास नीयत नहीं है कुछ करने की, वो एक्चुअल में लाइफ में कुछ नहीं कर सकता। एक इंसान बिल्कुल जिम के पास में रहता है लेकिन उसका पेट सबसे मोटा निकला हुआ है। ऐसा नहीं है उसके पास कैपेसिटी नहीं है वेट उठाने की या काम करने की है, ऐसा नहीं है उसके पास एनवायरनमेंट नहीं है, सारा दिन वो देखता है यहां पर लोगों को आते जाते हुए, लेकिन कमी किस चीज की है? कमी है नीयत की। और वहीं एक इंसान पांच किलोमीटर दूर से साइकिल चला करके इस जिम में आता है एक्सरसाइज करने के लिए। नीयत, इंटेंशन। मैंने बहुत से ऐसे लोगों को देखा है जिन्होंने अपने घर में पूरे पूरे जिम सेटअप कर रखे हैं, मशीन्स ला रखी हैं बड़ी बड़ी महंगी महंगी। नीयत ना हो तो घर का जिम भी बेकार हो जाता है। और मैंने बहुत से ऐसे लोगों को देखा जो ईंटें उठा करके एक्सरसाइज कर रहे होते हैं। क्यों? क्योंकि नीयत है वो काम करने की। तो अगर आपके पास एनवायरनमेंट नहीं है, अगर आपके पास इक्विपमेंट्स नहीं है, अगर आपके पास पोटेंशियल की कमी है, लेकिन नीयत है ना मेरे दोस्त, अगर नीयत है तो आप एनवायरनमेंट भी ढूंढ लोगे, वो पांच किलोमीटर दूर से साइकिल चला करके जिम में आ जाओगे और अपने ऊपर काम कर लोगे अगर नीयत है तो। तो जिंदगी में जो सबसे बड़ी चीज ढूंढनी है वो ये ढूंढना कि किस काम को करने की नीयत है। Intentionalism plays the main role. तो अगर वाई क्लियर है, नीयत बरकरार रह जाए, तो यकीन मानना ये बाकी की चीजें फेदर टू द कैप है, वैल्यू ऐड करती हैं। और अगर इन सब चीजों को जोड़ दिया जाए, यानी आपका सही पोटेंशियल, उस पोटेंशियल का सही एनवायरनमेंट में सही टाइम पर सही जगह पर होना, और उस एनवायरनमेंट के साथ आप अपने आप को ग्रोथ देते रहें और फाइंड आउट करें कि क्या वो ग्रोथ फॉर्मूला है जो मैं अपने आप को दूं। और सबसे बड़ी चीज है इंटेंशन। अगर नीयत सही है तो आज मेरे से नोट डाउन कर लो चाहे कि सक्सेस आपसे दूर कभी भी नहीं रह सकती। विचार करना इस वीडियो पर।